हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का FOBS पर। तो जैसे कि आप सभी लोगों को पहले भी बताया गया था कि करंट अफेयर का सीरीज शुरू करने वाले हैं, ठीक है। तो खासकर ये जो करंट अफेयर का हमने सीरीज शुरू किया है, ये हमने Delhi Police को टारगेट किया है, ठीक है। Delhi Police को मेनली टारगेट करते हुए करंट अफेयर का सीरीज शुरू कर रहे हैं। और इस करंट अफेयर के सीरीज में पूरे वन ईयर का करंट अफेयर आपका चैनल के ऊपर डल जाने वाला है, ठीक है, थोड़ा थोड़ा करके, ठीक है, कई वीडियोस में एक साल का पूरा डल जाने वाला है। इसकी शुरुआत जो है हम दिसंबर से करेंगे, क्योंकि देखो एग्जाम का जो डेट है, है ना, जो एग्जाम का डेट है वो आपका पंद्रह नवंबर से शुरू है और ये दिसंबर तक जाएगा। अब कुछ बच्चों का एग्जाम जो है सो आगे पड़ सकता है, ठीक है। तो अगर हम एक साल का करंट अफेयर लेके भी चले तो ये दिसंबर दो हज़ार बाईस से हम इसको शुरू कर रहे हैं, दो हज़ार बाईस से, ठीक है। इसकी शुरुआत जो है हम लोग कर रहे हैं दिसंबर दो हज़ार बाईस से कर रहे हैं, और उसके बाद ये पूरा आपका जो है सो नवंबर दो हज़ार तेईस तक का अपलोड कर दिया जाएगा, प्लेलिस्ट बना दिया जाएगा, ठीक है, सारे के सारे वीडियोस का, करंट अफेयर का एक साथ का, और आप जाके इसको अच्छे से कवर कर सकते हैं, ठीक है। अब वैसे तो ये करंट अफेयर ना सिर्फ, वैसे हमने चलो Delhi Police को टारगेट जरूर किया है, लेकिन ना सिर्फ Delhi Police बल्कि जितने भी आपके वन डेज एग्जाम्स होते हैं, जितने भी आपके वन डेज एग्जाम्स होते हैं, तो उन सब में ये आपके लिए हेल्पफुल रहने वाला है, ठीक है। उन सब में यहाँ से क्वेश्चन बनने वाले हैं, उन सब में आपके लिए हेल्पफुल रहेगा, ओके। तो सभी स्टूडेंट्स के लिए ये इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो अब एक एक करके इसको शुरू करते हैं तो सारे क्वेश्चंस को। और ये है कि हम लोग एग्जाम तक लगभग हज़ार क्वेश्चन जो है सो करंट अफेयर से रिलेटेड डाल देंगे, थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन के साथ, ताकि पूरी की पूरी कोशिश रहेगी कि कुछ भी आपका छूट ना पाए, ठीक है ना, सब कुछ आपका अच्छे से कवर हो जाए और कुछ भी छूट ना पाए। तो लगभग थाउजेंड क्वेश्चन का अपना टारगेट रहेगा कि हम अपने इस प्लेलिस्ट में, यूट्यूब के चैनल पे प्लेलिस्ट में हम थाउजेंड क्वेश्चंस का करंट अफेयर पुट कर देंगे, डाल देंगे पूरा, ठीक है। और ये जो करंट अफेयर है, लास्ट टाइम की अगर Delhi Police के एग्जाम की बात करें तो थर्टीन टू फोर्टीन क्वेश्चन जो है ये हर एग्जाम में पूछा ही हुआ है। तेरह से चौदह क्वेश्चन जो है हर शिफ्ट में, हर डे के हर शिफ्ट में जरूर पूछे गए हैं यहाँ से। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, है ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सभी लोगों के लिए। चलिए फिर शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पे आप जो पहला क्वेश्चन है ये देख सकते हो कि Veer Bal Diwas is observed on which date, कि वीर बाल दिवस कब मनाया जाता है, ठीक है। तो जहां तक वीर बाल दिवस की बात है तो ये गुरु गोविंद सिंह के चार पुत्र थे जिनको जिनमें से दो को मरवा दिया गया था और दो को दीवार में चुनवा दिया गया था औरंगज़ेब के द्वारा इस्लाम को ना अपनाने पर, ठीक है ना? तो इसी की याद में 26 दिसंबर को नरेंद्र मोदी सरकार के द्वारा जनवरी 2022 में डिक्लेयर किया गया कि हर वर्ष 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस के रूप में मनाया जाएगा, ठीक है ना? और ये गुरु गोविंद सिंह के पुत्रों का जो मृत्यु करवाया गया, जो असैसिनेशन करवाया गया औरंगज़ेब के द्वारा, तो इसी की याद में ये वीर बाल दिवस मनाया जाएगा, ठीक है ना? जहाँ तक औरंगज़ेब की बात करें तो एक मुगल शासक था और इसने सिखों के नौवें सिख गुरु गुरु तेग बहादुर की भी हत्या करवाई थी। और नौवें सिख गुरु गुरु तेग बहादुर की हत्या की बात करें तो हत्या की वजह क्या थी? क्योंकि इन्होंने इस्लाम को अपनाने से इनकार कर दिया था। तो इस्लाम को ना अपनाने की वजह से इनकी हत्या करवा दी गई थी, ठीक है ना, औरंगज़ेब के द्वारा। बाकी अगर सिख गुरुओं के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो जो सिख धर्म के संस्थापक थे वो गुरु नानक देव थे। गुरु नानक देव सिख धर्म के संस्थापक हुए। इन्होंने लंगर प्रथा की शुरुआत की। लंगर का मतलब होता है कॉमन किचन, ठीक है ना, तो इन्होंने उसकी शुरुआत की। फिर नानक देव के बाद गुरु अंगद बने। अगले जो गुरु हुए वो गुरु अंगद हुए। तो इनको लहणा के नाम से भी जाना जाता है, लहणा। और जो पंजाबी भाषा की जो लिपि होती है गुरुमुखी, वो इन्हीं के द्वारा दी गई थी, ठीक है ना। पंजाबी भाषा की जो स्क्रिप्ट होती है, लैंग्वेज की लिपि गुरुमुखी, वो गुरु अंगद के ही द्वारा दी गई थी, ठीक है। वहीं अगर आप गुरु रामदास की बात करोगे तो गुरु रामदास ने एक शहर बसाया, गुरु रामदासपुर, ठीक है, जिसको आज आप अमृतसर के नाम से जानते हो। तो ये अमृतसर का पुराना नाम है गुरु रामदासपुर, जो कि गुरु रामदास ने बसाया था, ओके। और रामदासपुर के बाद गुरु अर्जन देव, तो गुरु अर्जन देव ने गुरु ग्रंथ साहब की रचना की थी, जो कि सिखों का पवित्र पुस्तक होता है गुरु ग्रंथ साहब। देखो, इससे पहले जितने भी गुरु हुए उन सभी गुरुओं के लेख को इकट्ठा करके और अर्जन देव ने इसको गुरु ग्रंथ साहब का नाम दिया। यही अब सिखों के ग्यारहवें गुरु होते हैं, ठीक है ना, आखिरी गुरु, ठीक है। वैसे आखिरी मानव गुरु तो गुरु गोविंद सिंह थे, ठीक है ना। इन्होंने ही हरमिंदर साहब का निर्माण कराया और आज इसी हरमिंदर साहब को आप, इसी हरमिंदर साहब को आप आज गोल्डन टेम्पल के नाम से जानते हो। तो ये गुरु अर्जन देव ने ही करवाया था, ठीक है ना। और <clears throat> गुरु हरकृष्ण जो कि सबसे यंगेस्ट गुरु थे, गुरु हरकृष्ण, जो कि मात्र पाँच वर्ष की आयु में गुरु बने थे और उनकी जो मृत्यु है वो स्मॉल पॉक्स, चेचक की वजह से उनकी मृत्यु हो गई थी। बहुत ही कम अवस्था में मर भी गए थे वो, ठीक है ना। और ये गुरु अर्जन देव है, इसकी हत्या जहांगीर ने करवाई थी, मुगल शासक जहांगीर ने। तो यही जो 26 दिसंबर है ये वीर बाल दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है हर साल, ठीक है। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as chairperson of New Delhi International Arbitration Centre? तो NDIAC, नई दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? देखो इसका जो सही आंसर होगा वो हेमंत गुप्ता होगा, ठीक है। तो ये रिटायर्ड जस्टिस हैं सुप्रीम कोर्ट के और इन्हीं को नई दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र यानी कि new Delhi international arbitration centre का जो है सो <clears throat> चेयरपर्सन अपॉइंट किया गया है, अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि who has been awarded with the BBC sports personality of the year 2022, कि BBC sports personality of the year 2022 से किसे सम्मानित किया गया है, ठीक है ना। तो इसका जो आंसर आएगा ये बेथ मीड आएगा। डी आप देख सकते हैं यहाँ पे कि <clears throat> बीसीसी के sports personality of the year 2022 से बेथ मीड को सम्मानित किया गया है। ये जो बेथ मीड है इनकी अगर बात की जाए तो ये एक फुटबॉल, फीमेल फुटबॉल प्लेयर है, ठीक है। वहीं जो सेकंड स्थान रहा है इस अवार्ड में, ठीक है ना, प्लेयर ऑफ द ईयर में जो सेकंड स्थान रहा है वो क्रिकेट प्लेयर बेन स्टोक्स रहे हैं, जो कि ब्रिटेन के एक, इंग्लैंड के एक ऑलराउंडर है बेन स्टोक्स, ठीक है ना। तो <clears throat> ये इसका आंसर हो जाएगा। आते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, delimitation is being held in Assam, it is based on which census. Delimitation क्या होता है? परिसीमन। देखो हर सेंसस के बाद जनरली ये होता है कि जो लोकसभा या विधानसभा इत्यादि की सीटें होती हैं तो इन सीटों के निर्धारण के लिए, इन सीटों के एरिया के निर्धारण के लिए एक आयोग बनाया जाता है जिसको आप परिसीमन कमीशन कहते हो, डीलिमिटेशन कमीशन कहते हो। इस डीलिमिटेशन कमीशन का जो गठन है वो पार्लियामेंट के द्वारा किया जाता है और पार्लियामेंट इसका गठन संविधान के अनुच्छेद बयासी के अंतर्गत करता है, 82 के अंतर्गत करता है, ठीक है। तो अभी जो असम में जो डीलिमिटेशन है ये आपका 2001 के सेंसस पे, 2001 के सेंसस पे किया जा रहा है, ठीक है। इसको अमेंडमेंट करके वैसे भी क्या कर दिया गया है कि अब जो 2026 के बाद जो सेंसस होगा तो उसके बाद फिर दोबारा से ये सारी की सारी जो सीटें हैं वो <clears throat> रीअरेंज की जाएगी 2026 के सेंसस के बाद, ठीक है ना। तो इसका आंसर जो है वो 2001 हो जाएगा, 2001 हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न है, ये पूरा का पूरा, अब देखो असम की अगर हम बात करें तो असम में 126 असेंबली की सीटें हैं और 14 पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, ठीक है ना। तो इन्हीं को दोबारा से एडजस्ट करने के लिए। Next question, which Indian educational institute has developed artificial heart to deal with acute cardiac problem? कि इनमें से कौन सा आईआईटी है जिसने एक आर्टिफिशियल हार्ट डेवलप किया है, ठीक है ना। तो इसका जो आंसर है वो आपका क्या हो जाएगा, आईआईटी कानपुर, ठीक है ना। तो आईआईटी कानपुर के द्वारा, आईआईटी कानपुर के द्वारा एक आर्टिफिशियल हार्ट का निर्माण किया गया है, जो कि कार्डियक प्रॉब्लम से लोगों को राहत देगा, ठीक है ना। तो ये आईआईटी कानपुर के डायरेक्टर है अभय करांदीकर, ठीक है ना। तो ये कह रहे हैं कि अगले साल से अब मतलब इसका इसका जो टेस्ट है वो एनिमल्स के ऊपर शुरू किया जाएगा। पहले इसका टेस्ट एनिमल्स पे होगा, फिर इसको बाद में ह्यूमन के ऊपर उपयोग किया जाएगा, ठीक है। तो आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है कि who is the author of the book Forks in my road my days at RBI and beyond, कि forks in my road my days at RBI and beyond पुस्तक के लेखक कौन है। तो ये एक बुक का नाम है और इस बुक के जो लेखक है वो आरबीआई के पूर्व गवर्नर सी रंगराजन, ठीक है ना। रंगराजन जो है, सी रंगराजन, ये इसके लेखक है। ये आरबीआई के पूर्व गवर्नर भी रह चुके हैं, ठीक है। अगर सी रंगराजन की बात की जाए तो ये आरबीआई के 19वें गवर्नर थे और रंगराजन कमेटी जो है, रंगराजन कमेटी जो है हमारे देश में, वो पॉवर्टी मेजरमेंट से भी रिलेटेड है, पॉवर्टी मेजरमेंट से भी संबंधित है, गरीबी मापन से भी ये संबंधित है, ठीक है। तो याद रखिएगा जो बुक है वो सी रंगराजन के द्वारा लिखा गया है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे कि Maharashtra has propose to rename Ahmednagar after which Maratha personality, कि जो अहमदनगर का नाम है वो किस <clears throat> पर्सनैलिटी के नाम पर चेंज करने की बात कही गई है। तो अहमदनगर का नाम चेंज करके अहिल्याबाई होलकर रखने की बात कही गई है, ठीक है, अहिल्याबाई होलकर रखने की बात की गई है। ओके, तो महाराष्ट्र अहमदनगर का नाम रीनेम करके <clears throat> अहिल्या देवी नगर रखने जा रहा है, ठीक है। और इससे पहले महाराष्ट्र जो है सो और चीज़ों पे भी स्टेप ले चुका है, जैसे कि जो औरंगाबाद का नाम है, महाराष्ट्र में जो औरंगाबाद है इसका नाम छत्रपति संभाजी नगर रखने की बात है, ठीक है ना। और जो उस्मानाबाद है ये धराशिव। अब औरंगाबाद जो शहर है वो औरंगजेब ने अपने ही नाम पे बसाया था, ठीक है। जहाँ तक उस्मानाबाद की बात की जाए तो ये हैदराबाद का एक निज़ाम होता था और उस्मानाबाद इसके नाम पर बसाया गया है। तो उस्मानाबाद का चेंज करके धराशिव रखने की बात कही गई है, ठीक है। और औरंगाबाद का नाम चेंज करके छत्रपति संभाजी नगर, संभाजी शिवाजी के पुत्र का नाम था, ठीक है। संभाजी जो है वो शिवाजी के पुत्र थे। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे कि which of the following amoeba is also called brain eating amoeba, कि निम्नलिखित में से किस अमीबा को दिमाग खाने वाला अमीबा भी कहा जाता है। देखो दोस्तों, अगर अमीबा की बात की जाए, अमीबा, तो अमीबा प्रोटिस्टा ग्रुप के अंतर्गत आता है। ये अगर सारे किंगडम की बात की जाए तो प्रोटिस्टा ग्रुप के अंतर्गत आता है और इसमें इसका आंसर जो होगा वो आपका होगा नेगलेरिया फाउलेरी, ठीक है।
नेगलेरिया फाउलेरी, ये अमीबा का एक ओनली, ये अमीबा का एक ओनली स्पीशीज है जो ह्यूमन पे अटैक करता है। It is only species of amoeba which attacks human, जो कि मानव के ऊपर आक्रमण करता है, ठीक है। और ये जनरली हॉट वाटर में पाया जाता है, वार्म वाटर, जैसे हॉट स्प्रिंग वगैरह हो गया, ठीक है ना, वार्म वाटर में ये अमीबा पाया जाता है। तो इस तरह से ये ह्यूमन को अटैक करने वाला एक अमीबा है। अमीबा प्रोटिस्टा में आता है, यूनिसेल्यूलर होता है, एक कोशिकीय होता है, यूनिसेल्यूलर होता है, एक कोशिकीय, और साथ ही ये यूकैरियोटिक भी होता है, साथ ही है यूकैरियोटिक भी होता है, ठीक है। <clears throat> चलो अगले प्रश्न पे आते हैं। देखो ये इसका एक्सप्लेनेशन है, मैंने आपको बता ही दिया लगभग, ठीक है। और अगर इसकी बात की जाए तो ये फर्स्ट टाइम जो है ऑस्ट्रेलिया में डिस्कवर किया गया था 1965 में, ठीक है। और ये मैंने आपको बता ही दिया कि ये फ्रेश वाटर शुद्ध जल में, मीठे जल में पाया जाता है और गर्म शुद्ध जल में, जैसे hot spring rivers and lakes वगैरह होते हैं, तो इनमें ये पाया जा सकता है। सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप देख रहे हो, अगला है कि India assisted Mangdechhu power project is located in which country, कि भारत सहायता प्राप्त मांगदेचू विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है। तो ये भारत के द्वारा, मतलब भारत के ने निर्माण किया, भारत के द्वारा इसे भूटान को, भूटान को एक तरह से तोहफे में दिया गया है, ठीक है ना, भूटान को इसको गिफ्ट में दिया गया है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा भूटान हो जाएगा। तो भारत ने इसमें भूटान के अंदर में Mangdechhu hydro electric power project <clears throat> जो हैंड ओवर किया है, ये कितने मेगावाट का है दोस्तों? तो ये 720 मेगावाट का है। और ये वहीं का एक कॉरपोरेशन है जिसको ड्रुक ग्रीन पावर कॉरपोरेशन कहा जाता है, तो इसी, ये भूटान के अंदर है, तो इसी को भारत के द्वारा ये हैंड ओवर किया गया है, ठीक है ना। तो इसका जो उद्घाटन है वो 2019 में ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और लोटे शेरिंग के द्वारा किया गया था। इन दोनों के द्वारा 2019 में इसका उद्घाटन किया गया था, इनॉग्रेशन किया गया था। और जब ये पूरी तरह से बन के तैयार हुआ तो ये 720 मेगावाट का प्रोजेक्ट जो है सो भूटान की सरकार को सौंप दिया गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हैं कि which Indian neighbouring country has launched its first metro rail service, कि किस भारतीय पड़ोसी देश ने अपनी पहली मेट्रो रेल सेवा शुरू की है। तो इसका अभी हमारे हाल ही में हमारे पड़ोसी देशों में बांग्लादेश ने ये माइलस्टोन अचीव किया है कि बांग्लादेश ने अपने यहाँ पर पहली बार जो मेट्रो रेल है इसके सर्विस की शुरुआत की है, ठीक है। देखो दोस्तों, बांग्लादेश में अगर बात की जाए तो यहाँ पे ऐसा मानना है कि जाम की वजह से काफ़ी बिलियन डॉलर का जो है सो नुकसान होता है। तो इस जाम से निजात पाने के लिए, इस जाम से छुटकारा पाने के लिए बांग्लादेश में मेट्रो रेल की शुरुआत की गई है, ठीक है ना। तो <clears throat> लगभग जैसे कि मैंने आपको बताया कि तीन बिलियन हर साल लॉस्ट झेलना पड़ता है ट्रैफिक जाम की वजह से बांग्लादेश को। तो इसी से ओवरकम होने के लिए यहाँ पर ये आप देख सकते हो कि मेट्रो की शुरुआत की गई है, ठीक है ना। देखो अगर हम भारत में मेट्रो की बात करें तो इंडिया में मेट्रो की शुरुआत 1984 में की गई थी और भारत में सबसे पहले जो मेट्रो लॉन्च किया गया था वो कोलकाता में किया गया था, ठीक है। कोलकाता मेट्रो पहला <clears throat> था जो भारत में लॉन्च किया गया था। अभी कुछ दिन पहले आपने पढ़ा भी होगा कि कोलकाता मेट्रो ने एक माइल स्टोन भी अचीव किया है कि underground under water under water Calcutta metro पहली मेट्रो बन गई है जो अंडर वाटर भी ट्रैवल करती है, ठीक है। आगे इससे रिलेटेड क्वेश्चन आएगा भी देखेंगे हम। तो भारत का पहला जो अंडर वाटर मेट्रो है वो कोलकाता मेट्रो है, ये भी आप ध्यान रख लेंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि Dhanu Yatra festival is celebrated in which state, ठीक है ना। देखो स्टैटिक जीके को ध्यान में रखते हुए फेस्टिवल हो गया, डांस हो गया, इन सबको ध्यान में रखते हुए आपके लिए ये सारे पॉइंट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं इस तरह के क्वेश्चन भी कि धनु यात्रा त्यौहार जो है वो किस राज्य में मनाया जाता है। वैसे इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, उड़ीसा हो जाएगा, उड़ीसा राज्य में मनाया जाता है। ये जो यात्रा है वो श्री कृष्ण भगवान से संबंधित है, उन्हीं के समर्पण में इसे निकाला जाता है, ठीक है ना। तो <clears throat> ये मेनली जो है सो बारगढ़ है उड़ीसा में, यहाँ पे इसको मनाया जाता है और ये उड़ीसा के कल्चर से संबंधित है। और इस फेस्टिवल की बात करें तो इस बार ये 27 दिसंबर से 6 जनवरी 2023 तक इसको सेलिब्रेट किया गया था और इसमें भगवान श्री कृष्ण की पूजा की जाती है, ठीक है ना। और इनसे संबंधित कल्चर या उड़ीसा से रिलेटेड कल्चर को इसमें शो किया जाता है, दिखाया जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हैं कि green line separates two part of which country. देखो ये साइप्रस जो है सो इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। ये <clears throat> जो ग्रीन लाइन है अभी हाल ही में थोड़ा सा चर्चे में था, इसलिए ये आ, मैं लेके आया हूँ आपके लिए, क्योंकि क्वेश्चन पूछा भी जा सकता है कि ये किन दो कंट्री को बांटने का काम करता है। तो साइप्रस जो है सो दो प्रकार के साइप्रस दो प्रकार में बढ़ता है, ग्रीक साइप्रस और एक टर्किश साइप्रस। तो इन दोनों के बीच में ये मतलब ये नदर्न एंड सदर्न रीजन है, तो इन दोनों को बांटने का जो काम है ये ग्रीन लाइन करता है, ठीक है ना, जो कि पूरा 180 किलोमीटर का है, ठीक है। और ये एक बफर जोन है इन दोनों के बीच में, जो कि यूएन के द्वारा क्रिएट किया गया था, ठीक है ना, <clears throat> यूनाइटेड नेशन के द्वारा जो कि बनाया गया था। चलो अगला क्वेश्चन देखोगे, कह रहा है कि who has been honoured with Atal Samman award 2022, ठीक है ना, कि जो अटल सम्मान अवार्ड है ये प्रभु चंद्र मिश्रा को इस बार दिया गया है, साइंस के फील्ड से रिलेटेड हैं ये, ठीक है। इन्होंने स्टेम सेल पे वर्क करने के लिए, स्टेम सेल पे, स्टेम सेल क्या होता है हमारे बॉडी में, वो मूल कोशिका मतलब स्टेम सेल जिससे सभी चीज़ों का निर्माण होता है, जो कि सभी चीज़ों का ओरिजिन होता है हमारी बॉडी में। तो इन स्टेम सेल पे वर्क करने के लिए प्रभु चंद्र मिश्रा को अटल सम्मान पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, ठीक है।
तो किस फ़ील्ड में है, सिर्फ़ संबंधित है, ये भी पूछा जा सकता है। तो आप ध्यान रखें कि ये साइंस के क्षेत्र से संबंधित है, ठीक है ना? तो स्टेम सेल थेरेपी से इनका मेन लेना देना है, ठीक है? और ये इस टाइम पे अगर डॉक्टर प्रभु चंद्र मिश्रा की बात की जाए तो ये इस टाइम पे International Association of Stem Cell and Regenerative Medicine के <clears throat> प्रेसिडेंट भी है, ठीक है? हमारे यहाँ पे जो संस्था है International Association of Stem Cell and Regenerative Medicine तो इसके ये अध्यक्ष भी है, प्रेसिडेंट भी हैं, ठीक है? बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ़। तो अगला क्वेश्चन है कि anti drug and illicit liquor campaigning Nijaat is run in which state? तो किस राज्य के द्वारा ये जो निजात है, जो कि नशीली दवाओं और अवैध शराब के विरोध में चलाया गया है, मतलब कि इलीगल ड्रग्स वगैरह इन सब की सप्लाई को रोकने के लिए, इन सब के कंजम्पशन को कम करने के लिए निजात किस सरकार के द्वारा चलाया गया अभियान? तो ये इसका आंसर दोस्तों छत्तीसगढ़ हो जाएगा। छत्तीसगढ़ की सरकार के द्वारा ही ये चलाया गया, ठीक है ना? तो जो आपका छत्तीसगढ़ पुलिस है, ये निजात परियोजना यहाँ पे चला रही है और इसके लिए ये संतोष सिंह को अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है। तो ये रिस्ट्रिक्ट करता है इलीगल ड्रग डीलर्स इन सबको, ठीक है ना, ध्यान रखेंगे। चलो आते हैं अगले प्रश्न की तरफ़ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि India has decided to launch bid to host summer Olympic Games for the year, कि भारत किस साल समर ओलंपिक गेम को होस्ट करेगा, ठीक है ना। तो देखो जो इसका सही आंसर है वो 2036 हो जाएगा, ठीक है ना। 2036 में जो भारत है वो इसको होस्ट करने का बिडिंग कर सकता है, ठीक है ना। और भारत इससे पहले भी बहुत बड़े बड़े गेम होस्ट कर चुका है, लाइक जैसे कि कॉमनवेल्थ गेम, एशियन गेम, ये सारे के सारे भारत में पहले भी होस्ट किए जा चुके हैं, ठीक है ना। तो अगले अगले सीज़न की बात करें थ्री एडिशंस, तो जो 2024 का जो ओलंपिक है, समर ओलंपिक, ये आपका पेरिस में होना है, ठीक है। 2028 का जो है सो ये आपका लॉस एंजलिस में होना है। 2032 का जो है सो ये ब्रिस्बेन में होना है, ठीक है। और वही इसके बाद जो 2036 का है वो इंडिया में प्रपोज्ड है, ठीक है ना, कि भारत इसकी बिडिंग के लिए जोर लगा सकता है। अगला question, which high court has banned the use of mobile phones in temples across the state, ठीक है, कि राज्य के अंदर किस हाई कोर्ट ने मोबाइल फ़ोन के यूज़ को प्रतिबंधित कर दिया है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो आपका होगा मद्रास हाई कोर्ट, कि तमिलनाडु के तमिलनाडु के अंदर, तमिलनाडु राज्य के अंदर मद्रास मद्रास हाई कोर्ट के द्वारा ये एक्शन लेते हुए ये यहाँ के मंदिरों में इस चीज़ के मोबाइल के उपयोग को प्रतिबंधित कर दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे कि खासकर यहाँ पे ना ये कुछ टेम्पल्स हैं, लाइक जैसे कि ये Shri Krishna temple in Guruvayur, Meenakshi Sundareshwar temple in Madurai and Shri Venkateshwara temple in Tirupati. तो इन टेम्पल्स में खासकर यहाँ की हाई कोर्ट के द्वारा फ़ोन का जो यूज़ है इन इसके प्रीमाइसेस में वो पूरी तरह से प्रतिबंधित कर दिया गया है, बैन कर दिया गया है।
अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, which state has recently launched project Nilgiri tahr? ये नीलगिरी ताहर जो है सो ये तमिलनाडु, तमिलनाडु का स्टेट एनिमल भी है। तमिलनाडु का एक स्टेट एनिमल है, एक इंडेंजर्ड स्पीशीज है जो हमारे यहाँ पे वेस्टर्न घाट में भी पाया जाता है, वेस्टर्न घाट, पश्चिमी घाट में पाए जाने वाला ये एक इंडेंजर्ड स्पीशीज है, ठीक है। और केरल में भी ये पाया जाता है, बट अभी हाल ही में, अ, प्रोजेक्ट नीलगिरी ताहर इसकी जनसंख्या को बढ़ाने के लिए ये तमिलनाडु की सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका तमिलनाडु हो जाएगा। Right answer is Tamil Nadu, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे इसको, ठीक है ना। तो, <clears throat> तो इसी को देखते हुए जो सात अक्टूबर है, सात अक्टूबर को नीलगिरी ताहर डे के रूप में हर साल मनाया जाएगा और ये तमिलनाडु का स्टेट एनिमल भी है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, India's first under water metro is being established in which city? ये अभी थोड़ी देर पहले मैं आपके साथ डिस्कस करके आया हूँ। इसका आंसर जो है सो वो कोलकाता हो जाएगा। कलकत्ता मेट्रो हमारे यहाँ की पहली मेट्रो है जो कि अंडर वाटर, ठीक है ना, चलाने वाली मेट्रो बनी है। अगला क्वेश्चन देखो कि who became the only person in history to lose two hundred dollar billion from his net worth. तो इसका आंसर एलॉन मस्क हो जाएगा जो कि टेस्ला के मालिक हैं, ठीक है। तो ये भी अपने आप में एक रिकॉर्ड है कि दो सौ बिलियन डॉलर का नुकसान झेलने वाले एक बार में अपने नेट वर्थ में से, ठीक है ना। इसमें जेफ का भी नाम आता है, ठीक है। अगर इसमें बात करें हम तो <clears throat> ब-, बहुत बड़े, अ, इस तरह से लॉस करने वालों में जेफ बेजोस का भी नाम आता है, ठीक है। और इसके बाद फिर ये नाम आता है आपका एलॉन मस्क का। तो ये सेकंड पर्सन है एवर जो इतना बड़ा लॉस झेल चुके हैं आज तक, ठीक है ना, जेफ बेजोस के बाद, ठीक। चलो अगला क्वेश्चन की Luiz Inacio Lula da Silva has been sworn in as president of which country? कि लुइस इनासियो लूला दी सिल्वा ने किस देश के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? देखो इसका जो सही उत्तर है वो आपका ब्राजील हो जाएगा, ठीक है। ब्राजील के <clears throat> प्रेसिडेंट के रूप में इन्होंने शपथ लिया है। ब्राजील की जहां तक बात की जाए तो ब्राजील साउथ अमेरिका का एक कंट्री है, साउथ अमेरिका का एक देश है। ब्राजील मेनली फेमस है कॉफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक है ये पूरे वर्ल्ड में, और दूसरा शुगर केन का भी पूरे वर्ल्ड में सबसे बड़ा उत्पादक है। तो एक तो कॉफ़ी और दूसरा शुगर केन, इन दोनों का लीडिंग प्रोड्यूसर है ब्राज़ील जो है सो सबसे बड़ा उत्पादक है इन दोनों का, ठीक है। बाकी ब्राज़ील में एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट भी है, जिसको सेलवास कहते हैं। सेलवास एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट ब्राज़ील के अंदर। और इसी सेलवास को लंग्स ऑफ़ द अर्थ भी कहा जाता है। लंग्स ऑफ़ द अर्थ. और इसे लंग्स ऑफ़ द अर्थ इसलिए कहा जाता है क्योंकि पूरी पृथ्वी का 20 परसेंट ऑक्सीजन का फॉर्मेशन ये सेलवास अकेले करता है, एलोन करता है, इस वजह से इसे ये कहा गया है। ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि world's longest river cruise Ganga Vilas will pass through which of the following protected area. देखो ये पूरी दुनिया का ना सबसे लॉन्गेस्ट रिवर क्रूज है, जिसका नाम गंगा विलास है। बहुत ज़्यादा चर्चे में भी था जब इसका शुरुआत किया गया था। तो ये आपका कौन कौन से आ, सर, मतलब कि <clears throat> क्या कह रहा है question, pass through which of the following protected area, कि किस प्रोटेक्टेड एरिया से ये होकर गुजरेगा। देखो ये मेनली जो है सो गंगा नदी से संबंधित है, ठीक है, और इसकी जो शुरुआत है वो बनारस से हुई थी, ठीक है, बनारस से ये बांग्लादेश से भी होकर गुजरेगा, ठीक है। बांग्लादेश और भारत की कुल ऐसी 27 रिवर सिस्टम है जिनसे ये होकर गुजरेगा गंगा विलास। तो ये मेनली किसे से होकर गुजरेगा, एक तो सुंदरबन नेशनल पार्क, दूसरा काजीरंगा नेशनल पार्क। तो ये दोनों यहाँ पे आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर होगा more than one of the above, यानी कि ये ई आंसर इसका सही है, more than one of the above, ठीक है ना। तो सुंदरबन नेशनल पार्क और काजीरंगा से होकर गुजरा था ये, ठीक है, गंगा विलास। तो वाराणसी से डिब्रूगढ़ वाया बांग्लादेश, डिब्रूगढ़, ठीक है। बत्तीस सौ किलोमीटर की इसकी टोटल जर्नी है 50 दिन की, और 27 नदी सिस्टम से ये होकर पूरी तरह से गुजरेगा इंडिया और बांग्लादेश के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू इनागुरेटेड Samvidhan Udyan in which of the following city, कि किस शहर में द्रौपदी मुर्मू के द्वारा संविधान उद्यान का उद्घाटन किया गया है। दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा वो जयपुर होगा, ठीक है, कि जयपुर के अंदर इसका उद्घाटन किया। इसके साथ ही सोलर प्रोजेक्ट भी कुछ लॉन्च किए द्रौपदी मुर्मू के द्वारा यहीं पर जयपुर के अंदर में, ठीक है। तो द्रौपदी मुर्मू इनागुरेटेड संविधान उद्यान एट राजभवन इन जयपुर, जयपुर के राजभवन में इसका उद्घाटन किया गया, ठीक है ना। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि one thousand megawatt Bikaner solar power project भी वर्चुअली इनके द्वारा इनाग्रेट किया गया, सौर ऊर्जा का भी उद्घाटन किया गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Rajnath Singh inaugurated Siyom bridge, it is located in which state, कि ये सियोम ब्रिज जो है वो किस राज्य में संबंधित है। देखो सियोम ब्रिज जो है ये अरुणाचल प्रदेश के अंदर है, यहीं पर शियोम नदी का नाम है। शियोम की अगर बात की जाए, तो शियोम रिवर जो है ये ब्रह्मपुत्र का एक ट्रिब्यूटरी है, ठीक है, ब्रह्मपुत्र की एक सहायक नदी है, ब्रह्मपुत्र का एक ट्रिब्यूटरी है, और इसी पर डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया, ठीक है ना। टोटल 100 मीटर का ये पुल है, ठीक है। अगर इस ब्रिज की बात की जाए तो सेवेंटी, हंड्रेड मीटर का ये पुल है और स्टील <clears throat> से बनाया गया है इसको, जिस पे आर्टिलरी वगैरह ये सब भी ले जाया जा सकता है, ठीक है ना। चलो आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है आपका कि which ministry would launch national green hydrogen mission. कौन सा मंत्रालय राष्ट्रीय हाइड्रोजन मिशन शुरू करेगा? देखो अभी गवर्नमेंट का टारगेट है कि हम अपने देश में जो है सो हाइड्रोजन फ्यूल को बढ़ावा दे थोड़ा सा, ठीक है। हाइड्रोजन, अब हाइड्रोजन फ्यूल के यूज़ से फ़ायदा क्या है ना कि ये पॉल्यूशन नहीं करता, ग्रीन हाउस मतलब ग्लोबल वार्मिंग को भी कंट्रोल करता है, क्योंकि हाइड्रोजन फ्यूल जो है, हाइड्रोजन ये ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगा तो ये एच टू ओ बनाएगा, इसमें क्या बनेगा, वाटर बनेगा, ठीक है ना। इसमें बनेगा भी तो जल बनेगा, वाटर, जो कि प्रदूषण नहीं करेगा। तो इसीलिए आने वाले टाइम पे एक अच्छा फ्यूचर है ये। तो, तो ministry of new and renewable energy, ठीक है, कि नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के द्वारा इसका, इसे लॉन्च किया गया है, नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन को लॉन्च किया गया है, ओके। तो इसी के अंतर्गत 2030 तक यह है कि सरकार ने, मतलब हमारी गवर्नमेंट ने ये टारगेट बनाया कि 2030 तक जो है सो हम 5 मिलियन टन्स, ठीक है ना, हर साल 5 मिलियन टन तक हाइड्रोजन का उत्पादन करेंगे, ठीक है ना, हाइड्रोजन का उत्पादन करेंगे 2030 तक। इतना हम अचीव कर लेंगे कि हम हर साल 5 मिलियन टन हाइड्रोजन उत्पादन कर सके। Next question, who is the chief guest at the seventeenth Pravasi Bharatiya Divas? कि जो अभी सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस मनाया गया है, इसमें चीफ गेस्ट कौन थे, ठीक है ना। तो इसका जो सही आंसर होगा आपका इरफान अली होगा, ठीक है ना। तो इरफान अली को, ये जो इरफान अली हैं ये गुआना के प्रेसिडेंट है, ठीक है ना, और इन्हीं को इस बार सत्रहवें भारतीय प्रवासी दिवस में चीफ गेस्ट बुलाया गया था। इस बार के अगर सेवनटीन प्रवासी भारतीय दिवस के अगर हम थीम की बात करें कि थीम क्या था, ठीक है ना, तो इसका थीम क्या था, diaspora reliable reliable partners for India's progress in Amrit Kaal, ठीक है ना। तो जैसे कि अगर हम भारतीय प्रवासी दिवस की बात करें तो 9 जनवरी 9 जनवरी 1915 को गांधी जी साउथ अफ्रीका से भारत वापस लौटे थे। दक्षिण अफ्रीका से इंडिया इनका लौटना हुआ था और इसी के याद में ये भारतीय प्रवासी दिवस मनाया जाता है कि इसी तरह से जो एनआरआईज वगैरह है वो इंडिया की तरफ अपना ध्यान केंद्रित रखे, ठीक है, अपना जो अटेंशन है वो फोकस रखे, ठीक है? 9 जनवरी 2015 तो इससे पहले अट्ठारह में गांधी जी ने साउथ अफ्रीका में, कहाँ से आए थे? साउथ अफ्रीका से। तो वहाँ पे इन्होंने ऑलरेडी एक नटाल कांग्रेस की स्थापना भी की थी, नटाल कांग्रेस, और रंग भेद के विरुद्ध इन्होंने वहाँ पे सत्याग्रह भी चलाया था। और भारत में आके जो गांधी जी का पहला सत्याग्रह था वो चंपारण सत्याग्रह था। चंपारण सत्याग्रह 1917 में। इस सत्याग्रह के लिए गांधी जी को राजकुमार शुक्ल के द्वारा आमंत्रित किया गया था। गांधी जी जब आईएनसी के 1916 के लखनऊ सत्र में भाग लेने गए थे, जब उसमें पार्टिसिपेट करने गए थे, तो वहीं पे राजकुमार शुक्ल ने इन्हें आमंत्रित किया था। और चंपारण सत्याग्रह किसके विरुद्ध था? तो ये इंडिगो कल्टीवेशन, नील की खेती के विरुद्ध था। ये इंडिगो कल्टीवेशन के अगेंस्ट था, नील की खेती के विरुद्ध, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि in which of the following became the first Asian country to launch hydrogen trains in Asia. देखो भारत में हाइड्रोजन ट्रेन, अच्छा एशिया में हाइड्रोजन ट्रेन लॉन्च करने वाला पहला देश जो बना है वो कौन सा बना है? चाइना बना है, ठीक है ना। हाइड्रोजन ट्रेन है ये, ओके। तो चाइना पहला कंट्री है एशिया के अंदर में, और ये वर्ल्ड में सेकंड है। इससे पहले पूरे अगर आप वर्ल्ड की बात करोगे तो जर्मनी में ऑलरेडी ये ट्रेन ऑपरेशन में चलता है, ठीक है। जर्मनी में चलाया जाता है हाइड्रोजन ट्रेन, और एशिया में पहला जरूर चाइना हो जाएगा, लेकिन वर्ल्ड में सेकंड पे हो जाएगा ये, जो हाइड्रोजन पावर्ड अर्बन ट्रेन चला रहा है, ठीक है ना। आ, इसका जो टोटल रेंज है वो 600 किलोमीटर तक है एक सिंगल टैंक के साथ। और हाइड्रोजन फ्यूल का यूज़ होता है। अभी आपको मैं पीछे बता के आया हूँ कि इस तरह के फ्यूल से पॉल्यूशन नहीं होता है, क्योंकि ये बनाता है वाटर, हाइड्रोजन ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके वाटर बनाता है, ठीक है ना। और इसका जो हाईएस्ट स्पीड है वो 160 किलोमीटर पर आवर तक जा सकता है, 160 किलोमीटर पर आवर तक हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे कि who become the first women army officer to get operationally deployed on Siachen glacier. तो सियाचिन ग्लेशियर पर डिप्लॉय की जाने वाली जो पहली महिला ऑफिसर है वो कौन है? तो ये कैप्टन शिवा चौहान होगा, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर दोस्तों होगा कैप्टन शिवा चौहान। देखो ये कैप्टन शिवा चौहान को सियाचिन ग्लेशियर के कुमार पोस्ट पर डिप्लॉयड किया गया है, कुमार पोस्ट पर। तो पहली भारतीय पहली महिला है जो कि तीन महीने के लिए यहाँ पर पोस्ट की गई थी, ठीक है। सियाचिन दुनिया का सबसे हाईएस्ट वॉर फील्ड है, जहाँ पे भारत और पाकिस्तान के बीच में थोड़ा सा टेंशन रहता है, ठीक है। Highest war field, longest glacier भी है वर्ल्ड का, ठीक है ना। जहाँ तक बात करें ऑपरेशन मेघदूत की, तो जब सियाचिन पे कब्जा के लिए पाकिस्तान ने अटैक किया था तो पाकिस्तान को ऑपरेशन मेघदूत के ही तहत रोका गया था, ठीक है ना। 1984 में ऑपरेशन मेघदूत आया था, ठीक है। ये कुछ स्टैटिक पॉइंट्स भी हैं जो आपको थोड़ा सा ध्यान रहना चाहिए, याद रहना चाहिए, इंपॉर्टेंट रहता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ओके।
तो ये जो आपका आ, कुमार पोस्ट है, ये पूरा 15,600 फीट की ऊंचाई पर है, काफ़ी हाइट पर है। तो टोटल तीन महीने के लिए इनको यहाँ पे डिप्लॉय किया गया है, कुल तीन महीने के लिए इनको यहाँ पे रखा गया था, ठीक है। कैप्टन शिवा चौहान जो है सो इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि प्रवासी भारतीय दिवस is celebrated to mark the return of which of the following. निम्नलिखित में से किसकी वापसी के उपलक्ष्य में मनाया जाता है ये भारतीय प्रवासी दिवस? थोड़ी ही देर पहले मैं आपसे डिस्कस करके आया हूँ, जो सत्रहवां भारतीय प्रवासी दिवस था उस पर कि महात्मा गांधी जो है सो 9 जनवरी 1915 को भारत लौटे थे और इनके आगमन में ही, इनके आने की खुशी में ही ये मनाया जाता है, ठीक है। चलो आगे देखना। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका कि international kite festival 2023 is being held in which city, कि जो अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव 2023 है किस शहर में आयोजित किया जा रहा है? तो इसका आंसर आपका अहमदाबाद हो जाएगा, ठीक है, गुजरात, अहमदाबाद। तो वहीं पे मकर संक्रांति के दिन, ठीक है ना, इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल मनाया जाता है, अहमदाबाद इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस बार ये जी ट्वेंटी का पार्ट भी बनाया गया था और ये 8 से 14 जनवरी तक इसको सेलिब्रेट किया गया था, ठीक है ना। बाकी पिछले दो साल से ये नहीं मनाया जा रहा था, कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल नहीं हो पा रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि national youth festival was organised in which of the following city in January 2023। तो ये हुब्बाली, ठीक है ना, हुब्बली में इसका उद्घाटन किया गया नरेंद्र मोदी के द्वारा। ये नेशनल यूथ फेस्टिवल जो है इसका उद्घाटन <clears throat> स्वामी विवेकानंद के जन्मदिन पर किया गया। स्वामी विवेकानंद का जो जन्मदिन होता है वो 12 जनवरी को होता है। इसी 12 जनवरी को नेशनल यूथ डे भी मनाते हैं। 12 जनवरी को ही हम नेशनल यूथ डे भी मनाते हैं और ये स्वामी विवेकानंद के जन्मदिन को ही इस रूप में मनाया जाता है, ठीक है। अगला question, what is the annual estimate growth rate of tiger population in India, कि भारत में बाघों की जनसंख्या की वार्षिक अनुमानित वृद्धि क्या है? तो इसका सही आंसर 6.1% होगा, ठीक है ना, कि इस 6.1% के परसेंट से ये अभी वृद्धि कर रहे हैं भारत के अंदर में बाघ। देखो जहाँ तक टाइगर की बात की जाए तो पूरी दुनिया के 75% टाइगर इंडिया में रहते हैं, ठीक है ना, पूरी दुनिया का 75% टाइगर, और सबसे ज़्यादा बाघ वाला मध्य प्रदेश है। सबसे ज़्यादा बाघ किस राज्य में? मध्य प्रदेश में। वहीं अगर आप बात करोगे सबसे ज़्यादा बाघ वाला टाइगर रिजर्व कौन सा है, टाइगर रिजर्व, ठीक है, नहीं तो पूरा स्टेट का बात हो गया मध्य प्रदेश। सबसे ज़्यादा बाघ वाला टाइगर रिजर्व जो है जिम कॉर्बेट है, जिम कॉर्बेट, ठीक है। अभी एक रिसेंट रिपोर्ट के अकॉर्डिंग कॉर्बेट, भारत में अगर हम बाघों की संख्या की बात करें तो अब ये 3925 हो गई है, ठीक है, 3925।
ठीक है ना 6.1 परसेंट के ग्रोथ के साथ। देखो, वैसे तो हमारे देश में टाइगर का जो सेंसस है, वो एनटीसीए के द्वारा कराया जाता है और हर चार साल पे इसे कराया जाता है, ठीक है ना। तो जब 2018 में ये सेंसस हुआ था तो भारत में बाघों की संख्या दो हज़ार नौ सौ सड़सठ थी और जब 2022 में इसका सेंसस कराया गया तो चार साल में इनकी संख्या 200 बढ़ी और ये आपका 3100 और ये कितना हो गया? तीन हज़ार एक सौ सड़सठ हो गया। 200 संख्या बढ़ी थी इनकी, ठीक है। अभी रिसेंट रिपोर्ट में ये 3925 हैं, ठीक है ना। और जो प्रोजेक्ट टाइगर है हमारे यहाँ पे, अगर हम प्रोजेक्ट टाइगर की बात करें, प्रोजेक्ट टाइगर, तो इसे 1973 में शुरू किया गया था, प्रोजेक्ट टाइगर, और तभी से हम टाइगर हमारे देश का नेशनल एनिमल भी है। ओके, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state has secured the first position in NITI Aayog export preparedness index 2022? कि नीति आयोग के निर्यात तैयारी सूचकांक 2022 में किस राज्य ने पहला स्थान हासिल किया है? दोस्तों इसका आंसर तमिलनाडु होगा। जी हाँ, तमिलनाडु जो है इसमें वो फर्स्ट पे रहा है, ठीक है। वही अगर महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र इसमें सेकंड पे रहा है। वहीं अगर हम कर्नाटक की बात करें तो कर्नाटक इसमें थर्ड पे रहा है और इसमें जो गुजरात का नंबर रहा है वो फोर्थ रहा है, ठीक है ना। तो तो एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस में, एक्सपोर्ट आप जानते हो बाहर सामान को भेजना, निर्यात तैयारी सूचकांक में ये आपके शीर्ष के राज्य रहे हैं। वही अगर आप मतलब हिमालयन रीजन की बात करोगे, हिल्स रीजन की बात करोगे तो इसमें यूके उत्तराखंड जो है सो प्रथम स्थान पर रहा है। हिमालयन रीजन की बात कर रहे हैं तब उत्तराखंड प्रथम स्थान पे हो जाएगा। वैसे प्लेन वैसे में ये हो जाएंगे आपके तमिलनाडु पहला, महाराष्ट्र, कर्नाटक और गुजरात, ठीक है ना। नीति आयोग आप सभी जानते हो national institute for transforming India होता है और नीति आयोग का जो गठन है वो हमारे देश में 1 जनवरी 2015 को प्लानिंग कमीशन को योजना आयोग को रिप्लेस करके किया गया था इसका गठन, नीति आयोग का गठन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Micron is set to establish India's first semiconductor plant in which state? तो ये गुजरात इसका आंसर हो जाएगा। माइक्रोन कंपनी भारत में पहला जो सेमीकंडक्टर प्लांट है वो गुजरात के अंदर स्थापित करने जा रही है। सेमीकंडक्टर आप जानते हो कि कंप्यूटर वगैरह में यूज होता है, चिप वगैरह, मेमोरी चिप वगैरह में, इन सब में इसका उपयोग किया जाता है। तो इसका आंसर आपका गुजरात हो जाएगा, ठीक है। Next question, what is the rank of Indian passport as per Henley passport index 2023? कि हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 के अनुसार इंडिया का जो रैंकिंग है वो कितना है? देखो एक्चुअली एक्चुअली बच्चों ये जो रैंकिंग है ना, ये किस आधार पे दी जाती है? ये जो रैंकिंग है ये इस आधार पे दी जाती है कि कितने कंट्रीज जो हैं कितने कंट्रीज़ जो हैं वो आपको वीज़ा फ्री देते हैं, वीज़ा फ्री देते हैं जब आप उन देशों में जाते हो। तो अभी इंडिया को संतावन देशों का वीज़ा फ्री प्राप्त है, बिल्कुल संतावन देशों का वीज़ा फ्री है, ठीक है। तो इसी के साथ जो भारत है अभी वो अस्सीवें पोजीशन पे है इस इंडेक्स के अकॉर्डिंग। संतावन देशों के का वीज़ा फ्री मिलने के बाद भारत इसमें आपका <clears throat> अस्सीवें रैंक पे आ जाता है। इस बार जो टॉप मारा है वो सिंगापुर ने, ठीक है। सिंगापुर सबसे पावरफुल पासपोर्ट फर्स्ट पे है इस रैंक में, जिसको टोटल एक सौ बानवे देशों का वीज़ा फ्री मिला हुआ है, ठीक है ना। जापान ने काफ़ी समय तक अपना वर्चस्व जारी रखा इस पे डोमिनेंसी रखा इस इंडेक्स पे, बट जापान अब तीसरे पे आ गया है। अगर हम जापान की बात करेंगे तो जापान इसमें थर्ड पे आ चुका है, ठीक है। इस इंडेक्स के अंदर जापान तीसरे पे आ गया है। वहीं सेकंड की बात करें तो सेकंड पे यूरोप के तीन देश है, स्पेन, इटली और Germany. Spain, Italy and Germany ये आते हैं मतलब, ठीक है। ये सेकंड रैंक पे आते हैं, जबकि थर्ड पे जापान आ जाता है। तो इंडिया की जो रैंकिंग हो जाएगी इसमें वो कितनी हो जाएगी, एटीएथ हो जाएगी, अस्सीवीं रैंकिंग हो जाएगी भारत की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आप देख सकते हैं, Nomadic elephant is a military exercise between India and which country. जो नोमैडिक एलिफेंट है घुमंतु हाथू, भारत और किस देश के बीच एक सैन्य अभ्यास है? तो ये सैन्य अभ्यास मंगोलिया और भारत के बीच है। ये सैन्य अभ्यास मंगोलिया के उलान बटोर, उलान बटोर जो है मंगोलिया की राजधानी है, तो यहाँ पे ये सैन्य अभ्यास हुआ, ठीक है। दोस्तों अगर मंगोलिया की बात की जाए तो ये दुनिया का सेकंड लार्जेस्ट लैंडलॉक कंट्री है, चाइना के ऊपर पड़ता है, नॉर्थ में पड़ता है, सेकंड लार्जेस्ट लैंडलॉक कंट्री। अब लैंडलॉक कंट्री का मतलब क्या होता है, जो चारों तरफ से अदर देश से घिरे होते हैं, जिनके पास अपनी कोई समुद्री सीमा नहीं होती, जिनके पास कोई <clears throat> समुद्री सीमा नहीं होता, अन्य देशों से चारों तरफ से घिरा होता है, इसे आप लैंडलॉक देश कहते हो। तो मंगोलिया ऐसा दूसरा सबसे बड़ा देश है दुनिया का कजाकिस्तान के बाद। सबसे बड़ा लैंडलॉक देश कजाकिस्तान हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वो has become the second longest serving chief minister in India, कि भाई भारत में सबसे लंबे समय तक चीफ मिनिस्टर के रूप में रहने वाले कौन बन गए हैं? तो अभी ये माइलस्टोन जो है ये हासिल किया है दूसरे पे आ, नवीन पटनायक, जो कि उड़ीसा के सीएम है, ठीक है, उड़ीसा के सीएम। तो पूरे 23 वर्ष और एक सौ उनतालीस दिनों का सीएम रहने का ये रिकॉर्ड बनाया है, दूसरे पे है ये, ठीक है ना, सेकंड है सबसे लंबे सीएम रहने वाले। इन्होंने अभी वेस्ट बंगाल के वेस्ट बंगाल के सीएम ज्योति बसु का रिकॉर्ड तोड़ा है, ज्योति बसु, ठीक है ना, ये आते थे ज्योति बसु, वेस्ट बंगाल के ज्योति बसु। लेकिन अभी भी अगर हम अगर हम पवन कुमार पवन कुमार चैमलिंग की बात करें, पवन कुमार चैमलिंग अभी भी ये फर्स्ट स्थान पे बने हुए हैं, ठीक है। ये सिक्किम के सिक्किम के सीएम हैं, रह चुके हैं, तो ये अभी भी फर्स्ट स्थान पे बने हुए हैं सबसे लंबे समय तक सीएम का पद रखने के मामले में। जबकि दूसरे पे अब नवीन पटनायक हो गए हैं, जो कि उड़ीसा में बीजू दल, ठीक है ना, बीजू दल से बीजेडी से ये एक नेता हैं, ठीक है। तो ये चीज़ है। तो दोस्तों ये हमारे आज के करंट अफेयर का सीरीज था, ठीक है। इसको आप अच्छे से कवर करें, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि एग्जाम तक, आपके एग्जाम तक पूरा एकदम सटीक और अच्छा करंट अफेयर डल जाएगा। कम से कम थाउजेंड क्वेश्चंस को हम फोकस करके चलेंगे एग्जाम तक, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से कवर करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट सीरीज के साथ, तब तक आप सभी लोग अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।